ओम श्री गणेशाय नमः। आज के इस वीडियो में जानिए जेठ मास के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली संकष्टी चतुर्थी के बारे में। चतुर्थी तिथि विघ्नहर्ता भगवान गणेश को समर्पित होती है। ऐसे में चतुर्थी तिथि कब से कब तक रहेगी, व्रत कब रखा जाएगा, इस दिन चंद्रोदय का समय क्या रहेगा, साथ ही आप जानेंगे पूजा विधि और व्रत के कुछ अनिवार्य नियमों के बारे में। इस बार साल 2023 में 8 मई सोमवार के दिन संकष्टी चतुर्थी है। चतुर्थी तिथि महीने में दो बार आती है, एक कृष्ण पक्ष में जिसे संकष्टी चतुर्थी के नाम से जानते हैं, दूसरी शुक्ल पक्ष में जो कि विनायक चतुर्थी के नाम से जानी जाती है। भगवान गणेश की कृपा से सभी विघ्न दूर हो जाते हैं। ऐसे में जो भी भक्त भगवान गणेश की कृपा प्राप्त करना चाहते हों या जो महिलाएं संतान सुख से वंचित हों या जो माताएं अपने बच्चों की लंबी उम्र की कामना रखती हों, तो ऐसे सभी भक्तों को संकष्टी चतुर्थी के दिन भगवान गणेश की पूजा करके रात को चंद्र दर्शन करना चाहिए। यदि संभव हो तो इस दिन उपवास भी रखना चाहिए। चतुर्थी तिथि प्रारंभ होगी 8 मई सोमवार की शाम छह बजकर बीस मिनट से, जिसकी समाप्ति 9 मई मंगलवार की शाम चार बजकर आठ मिनट पर हो जाएगी। कुछ व्रत उदय तिथि के अनुसार रखे जाते हैं तो कुछ व्रत उस दिन के शुभ मुहूर्त के अनुसार रखे जाते हैं। जैसा कि चतुर्थी तिथि के दिन रात को चंद्र देवता की पूजा करके ही उपवास खोला जाता है, ऐसे में जिस तिथि में रात को चंद्र दर्शन और चंद्र देवता की पूजा का शुभ मुहूर्त भी प्राप्त होता हो, उसी तिथि में व्रत रखा जाता है। तो इस तरह से अगर उदया तिथि की बात करें तो 9 मई मंगलवार को उदया तिथि रहेगी, लेकिन इस दिन शाम को चंद्र दर्शन से पहले ही चतुर्थी तिथि समाप्त हो रही है, इसलिए 9 मई मंगलवार को व्रत नहीं रखा जाएगा, बल्कि 8 मई सोमवार को ही व्रत रखा जाएगा और ये व्रत सुबह से प्रारंभ होगा, रात को चंद्र देवता की पूजा के साथ ही समाप्त हो जाएगा। 8 मई सोमवार को सूर्योदय का समय सुबह पाँच बजकर तिरपन मिनट, सूर्यास्त का समय शाम छह बजकर तिरपन मिनट और चंद्रोदय का समय रहेगा रात नौ बजकर पचपन मिनट पर। तो रात की जो आप पूजा है चंद्र देवता की, वो रात नौ बजकर पचपन मिनट के बाद से कर सकते हैं और अपना उपवास भी इस समय से लेकर रात बारह बजे से पहले पहले के बीच में खोल सकते हैं। राहु काल का समय जो कि अशुभ मुहूर्त होता है, सुबह साढ़े सात से लेकर नौ बजे तक रहेगा। तो कोशिश करें कि राहु काल का समय प्रारंभ होने से पहले पहले सुबह की पूजा आप जरूर कर लें। संकष्टी चतुर्थी का व्रत रखने से भक्तों के जीवन में आ रहे सभी संकट दूर होते हैं और सभी कार्यों में सफलता भी मिलती है। इसलिए लोग भगवान गणेश को प्रसन्न करने और उनकी कृपा पाने के लिए संकष्टी चतुर्थी का व्रत रखते हैं। ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष में आने वाली चतुर्थी को एकदंत संकष्टी चतुर्थी के नाम से भी जाना जाता है और इस दिन भगवान गणेश के एकदंत रूप की पूजा की जाती है।
आज के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर साफ स्वच्छ वस्त्र धारण किए जाते हैं। इसके बाद मंदिर में गंगा जल छिड़ककर स्वच्छ करें, हाथ में जल लेकर व्रत का संकल्प करें। आज के दिन भगवान गणेश सहित पूरे शिव परिवार की भी पूजा करनी चाहिए। भगवान गणेश को सिंदूर का या हल्दी का तिलक लगाकर आप उन्हें फूल माला अर्पित करें, धूप दीप जलाएं, हाथ में जल लेकर व्रत रखने का संकल्प लिया जाता है। संकल्प आप किस प्रकार से लेंगे कि हे विघ्नहर्ता भगवान गणेश, आपको मेरा प्रणाम है। आज मैं ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की एकदंत संकष्टी चतुर्थी का व्रत रखने जा रही हूँ। फिर आपकी जो भी मनोकामना है उसे आप मन में दोहराएं और भगवान से प्रार्थना करें कि हे भगवान, आज के दिन किए गए इस उपवास को आप स्वीकार करके मेरी मनोकामना पूर्ण कीजिएगा। फिर भगवान गणेश के चरणों में वो जल अर्पित कर दिया जाता है। धूप दीप जलाकर पूजा करें, भगवान गणेश के मंत्रों का जाप करें। भगवान गणेश को दूर्वा, हरी इलायची, पान, सुपारी, इलायची और लड्डू और मोदक का भोग बहुत प्रिय है, इसलिए जो भी वस्तुएं भगवान गणेश को प्रिय होती हैं कोशिश करें कि आज के दिन केवल उन्हीं का भोग भगवान को लगाएं और वही वस्तुएं भगवान को अर्पित करें। फिर व्रत की कथा पढ़ें और सुनें। यदि सुबह आपके पास ज़्यादा समय नहीं है तो आप शाम की पूजा करते समय कथा जरूर पढ़ें और सुनें। सबसे अंत में आरती उतारें। आरती कपूर जलाकर उतारनी चाहिए। फिर दिन भर उपवास रखें। इस व्रत में नमक का सेवन करने से बचना चाहिए। बहुत ज़्यादा आवश्यकता हो तो सेंधा नमक का आप प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही इस दिन मूंगफली से या तिल से अपने व्रत का पारणा करना चाहिए, यानी कि उपवास खोलना चाहिए। शाम की पूजा में चंद्र देवता की पूजा अनिवार्य होती है, तो जब चंद्रोदय हो जाए तो उसके बाद चंद्र देवता को अर्घ देकर ही आपको अपना उपवास खोलना चाहिए। अगर आप इस दिन सुनी जाने वाली कथा भी सुनना चाहते हैं, भगवान गणेश के विशेष मंत्रों के बारे में जानना चाहते हैं, तो हमारे चैनल पर इस दिन अपलोड होने वाली वीडियो को जरूर देखिएगा। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा।